हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है LearnIT के एक और नए वीडियो में। और बिना टाइम वेस्ट किए चलिए नया टॉपिक शुरू करते हैं। तो आज हम बात करेंगे टॉपिक फोर के बारे में, चैप्टर टू के SEXUAL REPRODUCTION IN FLOWERING PLANTS के। तो पहली बात करते हैं हम पोस्ट pollination इवेंट के बारे में। तो इसके पहले हम पढ़ चुके हैं कि मेल गैमेटोफाइट का स्ट्रक्चर सब चीज़ पढ़ रखा है हमने, और फीमेल गैमेटोफाइट के बारे में भी हमको पूरी जानकारी है। मतलब मेल के अंदर जो pollengrains डेवलपमेंट है वो भी हमको पता है, उसके अंदर कितने पार्ट्स होते हैं, एक वेजिटेटिव और एक जनरेटिव सेल्स होते हैं एक पोलन ग्रेन के अंदर। और वहीं पे हम सेकंड बात करते हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट की, तो वहाँ पर तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, stigma, style और ovary. और ovary इनका बेसिक पार्ट होता है जिसके अंदर pollination की प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है, मतलब डेवलपमेंट ऑफ एम्ब्रियो चालू होता है। तो स्टार्ट करते हैं कि डायग्राम से कि डायग्राम है क्या और इसको कैसे समझ सकते हैं। तो यहाँ पर जो आपको सर्कुलर स्ट्रक्चर दिख रहे हैं टॉप में जिस पे लिखा है pollengrains, वो क्या है, किसी भी दूसरे प्लांट से या सेल्फ प्लांट से, मतलब CROSSPOLLINATION या SELFPOLLINATION की मदद से आपके pollengrains किस पे आ जाते हैं, stigma पे आ जाते हैं। stigma पे जैसे आते हैं तो प्रेजेंट क्या होता है, इसका जो सेल होते हैं जो आपके ऊपर pollengrains के अंदर, वो डिवाइडेड है दो पार्ट्स के अंदर, मतलब एक होता है वेजिटेटिव पार्ट और एक होता है जनरेटिव पार्ट। तो यहाँ पर क्या होता है, जैसे ही pollengrains आता है तो वहाँ पर स्मॉल प्रोट्रूशन, मतलब कुछ एक पोर्शन टूटने लगता है एंजाइम की एक्टिविटी से, और वो एंजाइम की एक्टिविटी क्या करती है, stigma के अंदर होल बनाना चालू करती है, और धीरे-धीरे ये सेल्स कहाँ चले जाते हैं, उस होल के अंदर होते हुए ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर के अंदर कंटिन्यू हो जाते हैं। आगे बात करते हैं तो जनरेटिव सेल्स आगे जाके दो चीज़ में डिवाइड होता है, मतलब दो मेल न्यूक्लियाई में डिवाइड होता है डिवीजन के बाद में, और इन मेल न्यूक्लियाई को कौन सराउंड करके रखता है, साइटोप्लाज्मिक मासेस, और ये इंडिविजुअल दो मेल गैमेट कहलाते हैं। अब जैसे ये ट्यूब नीचे जाती है तो ये कहाँ से, stigma से होती हुई, style से होती हुई कहाँ तक पहुँच जाती है, ovules तक पहुँच जाती है। अब आप बोलोगे कि एंट्री पोलन ट्यूब की ovules के अंदर किस टाइप से हो सकती है, तो यहाँ पर तीन टाइप होते हैं। वो कौन से रीजन से एंटर होता है उस पर डिपेंड करता है कि वो किन कौन से टाइप का pollination करेगा। तो यहाँ पर तीन जो टाइप है वो ये है, पहला पोरोगेमी, दूसरा है चैलेजोगेमी और तीसरा है मीजोगेमी का टाइप। तो अब हम बात करते हैं कि पोलन ट्यूब्स ovules के अंदर एंटर कैसे होते हैं और ये कितने पार्ट्स में डिवाइडेड है। तो बेसिकली ये तीन तरीके से एंटर होते हैं। पहले को बोलते हैं पोरोगेमी। पोरोगेमी मतलब जब भी पोलन ट्यूब्स ओव्यूल के अंदर माइक्रोपाइलर एंड से एंट्री लेंगे तो उसको कहेंगे हम पोरोगेमी। सेकंड की बात करते हैं तो आता है चेलेजोगेमी। नाम से ही पता पड़ता है इसमें चेलेजो यानी चेलेजा का एक पोर्शन लगा हुआ है, मतलब पोलन ट्यूब्स अगर एंटर हो रहे हैं ovules के अंदर चेलेजल एंड से तो इसको कहेंगे चेलेजोगेमी। और लास्ट में आता है मीजोगेमी के बारे में। अगर पोलन ट्यूब्स ovules के अंदर या तो फुनिकल या तो इंटीग्यूमेंट्स के थ्रू अगर एंट्री लेता है तो इसको कहते हैं हम मीजोगेमी।
अब ये एंट्री लेने के बाद क्या करता है कि बहुत बेसिक जो टर्म है जिसके कारण ये पूरे की पूरी प्रोसेस होती है, तो वो देखा जाता है कि माइक्रोपाइल एंड से ही बहुत सारे फ्लावर के अंदर pollination की प्रोसेस कंप्लीट होती है, मतलब फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस कंप्लीट होती है और पोलन ट्यूब्स अंदर आ जाती है ओव्यूल के। जैसे ही वो कहाँ से माइक्रोपाइल एंड से अंदर आती है तो उसको मिलते हैं synergies और फिलीफॉर्म अपैरेटस, इसके थ्रू वो क्या करते हैं एंट्री। तो फिलीफॉर्म अपैरेटस का एक स्पेशल रोल है, वो क्या करता है, सिर्फ गाइड देगा किस चीज़ को अंदर आने में, ट्यूब्स को अंदर आने में। तो अब हम बात करते हैं पोलन pistil इंटरेक्शन के बारे में। तो ये है क्या, ये बेसिकली कंपैटिबिलिटी का गेम है। कंपैटिबिलिटी का एग्जांपल मैं इससे दे सकता हूँ कि जो ताला और चाबी होती है उसके अंदर ताला एक सिमिलर या एक टाइप की चाबी से ही खुल सकता है। इसका मतलब है कि वो चाबी सिर्फ उस ताले के लिए ही कंपैटिबल है और दूसरी कोई सी भी चाबी उसको खोलने के लिए सक्षम नहीं होगी। तो यहाँ पर जब बात करते हैं कंपैटिबिलिटी की, तो पोलन और pistil के आपस में जो इंटरेक्शन होता है, तालमेल होता है, उसके अंदर भी इस कंपैटिबिलिटी का बहुत ही ज़्यादा योगदान होता है। नेक्स्ट बात करते हैं अपन कि जर्मिनेशन दो चीज़ पे डिपेंडेंट करता है, मतलब जब pollengrains आते हैं किसी stigma पे चिपकते हैं तो उसकी एंट्री या एग्जिट तभी हो पाएगी जब वो आपस में कंपैटिबल होंगे, मतलब वो सिमिलैरिटी दिखाएंगे, सेम होंगे। नेक्स्ट बात करते हैं जर्मिनेशन कुछ प्रोटीन्स के कारण होता है, मतलब वो प्रोटीन्स किसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, pollengrains के अंदर भी प्रेजेंट होते हैं और stigma के अंदर भी प्रेजेंट होते हैं। अगर वो दोनों कंपैटिबल है, मतलब साथ में तालमेल में काम करेंगे, तभी वो pollengrains क्या होंगे, अंदर एंट्री दे पाएंगे और stigma तभी उनको अंदर एंट्री देगा। इसका मतलब ये है कि एक फ्लावर पे बहुत सारे pollengrains आके रुकते हैं, पर इसका मतलब ये नहीं है कि हर कोई सा pollengrains उसके अंदर एंट्री ले लेगा। जब तक कोई कंपैटिबल पोलन ग्रेन नहीं आएगा तब तक एंट्री अलाउड नहीं होगी। अब एक और चीज़ है कि बहुत सारे प्लांट ब्रीडर्स होते हैं, मतलब बहुत सारे प्लांट उगाने वाले होते हैं जो हाइब्रिड बनाते हैं, मतलब दो चीज़ों को, दो पोलिनेटिंग चीज़ों को, pollengrains को मर्ज करते हैं, मिक्स करते हैं, उसके अंदर थोड़ा सा मैनिपुलेशन करते हैं, जिसके कारण वो एक नई स्पीशी को भी प्रेजेंट कर सकते हैं या बना सकते हैं। तो ये होता है पोलन pistil इंटरेक्शन के बारे में। पोलन pistil इंटरेक्शन के अंदर जो ब्रीडर्स को एक इंपॉर्टेंट चीज़ मिलती है वो है दो तरीके की। पहले को बोलते हैं इमेस्कुलेशन और सेकंड को बोलते हैं बैगिंग। मतलब जब भी मैनिपुलेशन करना होता है किसी भी प्लांट ब्रीडर को तो वो दो टेक्निक को इस्तेमाल कर सकता है। तो पहली टॉपिक के बारे में पढ़ते हैं जिसका नाम है इमेस्कुलेशन। अब इसमें होता क्या है कि जो फीमेल बाइसेक्सुअल फ्लावर को प्रोड्यूस करती है, मतलब जो भी प्लांट बाइसेक्सुअल फ्लावर को प्रोड्यूस करता है, मतलब जो खुद से भी पोलिनाइज हो सकता है और दूसरे फ्लावर से भी, दूसरे प्लांट से भी पोलिनाइजेशन की प्रोसेस कर सकता है। तो उस टाइम पे क्या होता है कि प्लांट अगर खुद से पोलिनाइज नहीं करना है तो उसके जो एंथर्स होते हैं उसको पहले ही आप कट कर लें, उसके anther के जो बॉक्स हैं वो फटने से पहले, जिसके कारण वो सेल्फ पोलिनेट तो नहीं करेगा और वो क्या कर सकेगा, फिर दूसरे से ही pollination करेगा। तो इस तरीके से जो भी pollination की प्रोसेस होती है जो एक प्लांट ब्रीडर कराता है, उस प्रोसेस को बोलते हैं इमेस्कुलेशन।
तो अब हम बात करते हैं बैगिंग के बारे में, जो कि प्लांट ब्रीडर्स की सेकंड टॉपिक है या सेकंड प्रोसेस है, जिसके कारण वो क्या करते हैं, कंटामिनेशन होने से बचाते हैं। अब आप बोलेंगे कंटामिनेशन की प्रोसेस क्या है, मतलब बैगिंग एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें हम stigma को बचाते हैं किसी भी अनवांटेड प्लांट से पोलिनाइज होने से। मतलब हमें किसी दूसरे प्लांट से उसको पॉलिनाइज नहीं करना है और वो प्लांट अगर दूसरे प्लांट से पॉलिनाइज करेगा तो हमको जो रिक्वायर्ड प्लांट की रिक्वायरमेंट है वो कंप्लीट नहीं हो पाएगी। इसीलिए हम कौन सी प्रोसेस करते हैं, बैगिंग। बेसिकली बैगिंग क्या है, एक थैली होती है, एक बैग होता है जिसको हम किस पे कवर करते हैं, एक फ्लावर के stigma के ऊपर या पूरा फ्लावर को ही कवर कर देते हैं, जिससे क्या होता है कोई भी अनवांटेड pollengrains उड़ के किस पे नहीं आएगा, stigma पे नहीं आएगा और क्या प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो पाएगी, pollination की प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो पाएगी। तो अब हम बात करते हैं DOUBLEFERTILIZATION के बारे में, जो कि इस पूरे चैप्टर का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो DOUBLEFERTILIZATION को पढ़ने से पहले हम पढ़ते हैं फर्टिलाइजेशन प्रोसेस है क्या। इसमें बेसिकली दो चीज़ों का फ्यूजन होता है, मतलब मिलन होता है, एक होता है मेल और एक होता है फीमेल गैमेट्स का, और अल्टीमेट जो प्रोडक्ट बनता है वो बनता है जाइगोट। ये जाइगोट अल्टीमेटली काई में डेवलप होता है, एक एम्ब्रियो में डेवलप हो जाता है और एम्ब्रियो आगे जाके किसी भी फ्रूट के अंदर डेवलप हो जाएगा जब हम प्लांट की बात करते हैं। अब हम पढ़ चुके हैं कि तीन तरीके से ओव्यूल के अंदर एंट्री होती है pollengrains की। पहला तो पोरोगेमी, सेकंड होता है चेलेजोगेमी और तीसरा होता है मीजोगेमी। तो इसमें सबसे कॉमन होता है पोरोगेमी, जिसके अंदर माइक्रोपाइल एंड से कोई सा भी पोलन ट्यूब एंटर करेगा किसके अंदर, ओव्यूल के अंदर। उसी को बेसिक लेते हुए या उसी को बेस लेते हुए हम आगे की बात करते हैं। तो जहाँ पर पोलन ट्यूब के अंदर हमको दो गैमेट्स मिलते हैं मेल के, तो एक मेल गैमेट जब जाइगोट के अंदर जाता है, जाइगोट का फॉर्मेशन करता है और किससे मिलता है, एग से मिलता है। मतलब एक मेल गैमेट एग से जाके मिलता है ओव्यूल के अंदर, तो वो कहलाता है SYNGAMY. और इस प्रोसेस को हम एक और नाम से जानते हैं जनरेटिव फर्टिलाइजेशन। मतलब आप इस चीज़ को SYNGAMY भी बोल सकते हो, जनरेटिव फर्टिलाइजेशन भी बोल सकते हो। सेकेंड मेल गैमेट जो है वो जाता है और किससे मिलता है, सेंटर में प्रेजेंट टू polarnuclei को, और काई का फॉर्मेशन करता है, ट्रिप्लोइड प्राइमरी एंडोस्पर्मिक न्यूक्लियस का फॉर्मेशन करता है। और इस जगह पे जो फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होती है या फ्यूजन की जो प्रोसेस होती है, इसको बोलते हैं TRIPLEFUSION. इसको हम एक और नाम से जानते हैं जिसको बोलते हैं वेजिटेटिव फर्टिलाइजेशन। तो इसका मतलब है DOUBLEFERTILIZATION के अंदर दो चीज़ होती है। जब एम्ब्रियो के फॉर्मेशन के लिए दो चीज़ की जाए, मतलब एक तो SYNGAMY की प्रोसेस और एक TRIPLEFUSION की प्रोसेस, तो इस पूरी प्रोसेस को बोलेंगे हम DOUBLEFERTILIZATION. या अलग टर्म में हम बोलें कि जब जनरेटिव फर्टिलाइजेशन और वेजिटेटिव फर्टिलाइजेशन दोनों एक ओव्यूल के अंदर हो जाते हैं तो इस प्रोसेस को बोलते हैं हम DOUBLEFERTILIZATION. तो अल्टीमेट प्रोडक्ट क्या मिलता है हमको, एक बना हुआ एम्ब्रियो मिलता है जो आगे जाके काई में डेवलप, जाइगोट मिलता है और आगे जाके काई में डेवलप होगा वो एम्ब्रियो के अंदर डेवलप होगा। डायग्राम से आपको इजीली समझ में आएगा कि कौन सी चीज़ कहाँ से जाके मिलती है और किस चीज़ का फॉर्मेशन आसानी से हो जाता है।
तो अब हम बात करते हैं DOUBLEFERTILIZATION की दो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में, जिसका नाम है SYNGAMY और TRIPLEFUSION, और इनका अल्टीमेटली होता क्या है। तो हमको ये तो पता है कि पोलन ट्यूब्स अंदर एंटर लेती है synergies के थ्रू और साइटोप्लाज्म में आ जाती है किसी भी एक ओव्यूल के। अब एक जाके मिलती है किससे, एग सेल से, और काय का फॉर्मेशन होता है SYNGAMY, और SYNGAMY का अल्टीमेट प्रोडक्ट होता है एम्ब्रियो, मतलब जाइगोट जो डेवलप होता है वो अल्टीमेटली क्या फॉर्म करेगा, एम्ब्रियो। तो SYNGAMY का फाइनल प्रोडक्ट होता है एम्ब्रियो। और सेकंड बात करते हैं जब हम TRIPLEFUSION का फेट क्या है, मतलब आखिरी में जाके उसका होगा क्या। तो TRIPLEFUSION से जो फॉर्मेशन होता है वो फॉर्मेशन होता है ENDOSPERM का, मतलब जो भी पीईसी होता है, मतलब प्राइमरी ENDOSPERM सेल होता है, वो आगे जाके किस में डेवलप हो जाता है, ENDOSPERM में। मतलब TRIPLEFUSION अल्टीमेटली फॉर्म क्या करेगा, ENDOSPERM का फॉर्म करेगा, जो न्यूट्रिशन के लिए यूज में आएगा किसी भी एम्ब्रियो के। मतलब SYNGAMY से एम्ब्रियो बनता है, और अगर हम बात करते हैं TRIPLEFUSION से तो उससे ENDOSPERM बनता है किसी भी एक से फ्लावर का। तो अब हम बात करते हैं पोस्ट फर्टिलाइजेशन स्ट्रक्चर्स और इवेंट के बारे में, मतलब फर्टिलाइजेशन होने के बाद में कौन-कौन सी चीज़ें आपको इंपॉर्टेंस रखती है इस पूरी फर्टिलाइजेशन के प्रोसेस में। तो हमने यहाँ पढ़ा था दो फेजेस या दो फर्टिलाइजेशन के स्टेप्स, एक होती है जनरेटिव फर्टिलाइजेशन और एक होती है वेजिटेटिव फर्टिलाइजेशन, मतलब SYNGAMY और TRIPLEFUSION. तो पोस्ट फर्टिलाइजेशन में SYNGAMY से तो एम्ब्रियो का फॉर्मेशन हो जाता है, पर TRIPLEFUSION से फॉर्मेशन होता है ENDOSPERM का। मतलब हमको क्या मिलता है फाइनल प्रोडक्ट पीईसी से, जिसको बोलते हैं हम प्राइमरी ENDOSPERM सेल से ENDOSPERM का फॉर्मेशन होता है। अब ENDOSPERM करता क्या है, तो ENDOSPERM न्यूट्रिटिव टिश्यू है, मतलब सिर्फ न्यूट्रिशन प्रोवाइड करेगा, और क्या काम करता है वो नरिशमेंट देगा किसको, एम्ब्रियो को। और बेसिकली हमको पता ही है कि ये TRIPLEFUSION का प्रोडक्ट है, तो ये इसके अंदर कितने सेल्स मिलेंगे आपको, ट्रिप्लोइड मिलेंगे, मतलब तीन सेल्स मिलेंगे। अब बात करते हैं ENDOSPERM कितने कैटेगरीज में क्लासीफाई किया गया है या डिवाइड किया गया है। तो इसको बेसिकली तीन चीज़ों में क्लासीफाई किया है। पहला है न्यूक्लियर ENDOSPERM, सेकंड है सेलुलर ENDOSPERM और तीसरा आता है हेलोबियल ENDOSPERM. तो अब हम बात करते हैं ENDOSPERM के फंक्शन के बारे में। तो जो प्लांट्स जो फूड को अपनी सीड के अंदर स्टोर करके रखते हैं, ऐसे प्लांट्स को हम बोलते हैं एल्बुमिनस सीड्स। तो यहाँ पर ये क्या करता है, एल्बुमिनस सीड्स के अंदर ENDOSPERM अर्ली सीडिंग ग्रोथ या सीडलिंग ग्रोथ का हेल्प करता है, मतलब जल्दी से जल्दी सीड को ग्रो करने में मदद करता है। सेकंड जो प्राइमरी इसका वर्क है वो ENDOSPERM का ये है कि वो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है किसी भी एम्ब्रियो को। थर्ड बात करते हैं हम कोकोनट के बारे में। तो कोकोनट के जो लिक्विड है ENDOSPERM है, उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं ऑक्सिन्स, साइटोकाइनिन्स और जिब्रेलिक एसिड, जो क्या करता है साइटोकाइनेसिस जो कि प्रोसेस है सेल डिवीजन की, उसको इंड्यूस करता है, मतलब बढ़ावा देता है जब भी उसको बेसिक न्यूट्रिएंट में मिलाया जाता है। और कोकोनट मिल्क की जहाँ तक बात करते हैं तो वो भी क्या करता है, एम्ब्रियो और प्लांटलेट्स के वेरियस टिश्यू का डेवलपमेंट करता है। यहाँ पर लास्ट चीज़ ये है कि साइटोकाइनिन के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जिसको बोलते हैं जिएटिन, जो भी हमको कहाँ से देखने को मिलता है, किसी भी ENDOSPERM से आसानी से मिल जाता है। तो ये कुछ फंक्शंस थे ENDOSPERM के।
आशा है कि आपको सारे टॉपिक्स इजीली समझ में आ रहे होंगे। हम LearnIT पे आपके लिए इजी और सिंपल लर्निंग मटेरियल बनाते रहते हैं, जिसके कारण आपकी लर्निंग और लिसनिंग कैपेबिलिटीज़ इंक्रीज होती रहेगी। अगर आपको कोई टॉपिक समझ में नहीं आता है या आपको कोई टॉपिक हार्ड लगता है या कुछ टॉपिक को आप डिटेल में समझना चाहते हैं तो उसको आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर आपको हमारा वर्क अच्छा लगता है तो प्लीज़ उसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल को हिट करना ना भूलें। ऐसे ही और वीडियोस के लिए आप अपडेटेड रहें। Stay healthy, stay fit, bye bye.